Hello students, we will study about the chapter of English text, chapter number 8. I remember, I remember means मुझे याद है, मुझे याद है. So let's start the new poem. Let's read a poem that takes you to the poet's childhood. चलिए इस पोएम को पढ़ते हैं और जो पोइट है यानी कि कवि है उसके बचपन को इसमें ढूंढते हैं। मीन्स जो कवि है उसमें कवि के बचपन को इस पोएम में लिया गया है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। So let's start. I remember, I remember the house where I was born, the little window where the sun came peeping in at morn. He never came a wink too soon, nor brought too long a day. But now I often wish the night had borne my breath away. I remember, I remember the roses red and white, the violets and the lily cups, the flowers made of lights, the lilacs where the robin built and where my brother sat, the laburnum on his birthday, the tree is living yet. कवि कहता है कि मुझे याद है, मुझे याद है कि जिस घर में मेरा जन्म हुआ था वहाँ पर छोटी सी जो विंडो है जहाँ से सूर्य झांकता था और सुबह मॉर्निंग के समय में मैं जग जाता था। जब सुबह सूर्य की रोशनी खिड़की से झांकती थी और रोशनी उस पर पड़ती थी तो जो है कवि जग जाता था। और वहाँ से जब वो देखता था कि बहुत ही लंबा दिन होता था तो वो इच्छा उसकी करती थी कि बार बार कि जैसे रात है वो जल्दी से आए, ठीक है, तब वो एक गहरी सांस बहुत अच्छे से ले पाता था। फिर कवि कहता है कि मुझे याद है कि जब मेरे बचपन में मैंने काफ़ी सारे कलरफुल फ्लावर्स देखे थे जो रेड कलर के थे, वाइट कलर के थे और लिली कप्स फ्लावर्स भी थे, ठीक है, लिलेक्स भी थे, फ्लावर्स बहुत सारे कलरफुल एंड लाइट कलर के फ्लावर्स भी थे जो काफ़ी रोशनी चमकदार फ्लावर्स थे। और वहाँ जहाँ पर जो लिलेक्स के फूल थे, जहाँ मेरे भाई ने, रॉबिन ने एक घर बनाया था, ठीक है, एंड उसके बाद उसके भाई ने वहाँ पर घर सेट किया था जहाँ पर लेबनम जो है एक ट्री है, ठीक है, तो उसके बर्थडे पर उसने वहाँ पर अपना घर बनाया था, ट्री हाउस टाइप जो बनाते हैं, वहाँ पर उसने घर बनाया था और वो वहीं पर उसी पेड़ पर रहता था। अब यहाँ पर बताया लेबनम यानी कि एक बहुत छोटा सा यूरोपियन ट्री है जिसमें येलो कलर के फ्लावर्स आते हैं। तो वहाँ पर जो है पोइट के भाई ने, रॉबिन ने घर बनाया था। नेक्स्ट है I remember, I remember where I was used to swing and thought the air must rush as fresh to swallows on the wing, my spirit flew in feathers then. That is so heavy now and summer pools could hardly cool the fever on my brow.
I remember I remember the fir tree dark and high I used to think their slender tops were close against the sky. It was a childish ignorance, but now 'tis little joy to know I am further off from heaven than when I was a boy. कवि कहता है कि मुझे याद है, मुझे याद है कि जिस, जब मैं वहाँ पर किस तरीके से यूज़ करता था झूले को और मैं झूला करता था, हवा जब वो सोचता है कि हवा किस तरीके से एकदम बहुत ही अच्छी हवा चल रही है, जब हवा का आनंद लेना होता था तो वो सोचता था कि मुझे फ्रेश होना चाहिए। और वो वहाँ पर जैसे बर्ड्स होते हैं जो एक स्वेलो बर्ड है जिसके पंख होते हैं तो वो किस तरीके से एकदम फ्रीडम के साथ उड़ता है तो उसकी भी आत्मा इस तरीके से उड़ने के लिए करती थी। कभी भी आज़ादी से उड़ना चाहता था, लेकिन वो बहुत ज़्यादा हैवी था इस समय, बहुत ज़्यादा बर्डन था उसके ऊपर। तो वो चाहता था कि शायद जो समर पूल्स हैं, यानी कि जो गर्मियों में जो पूल्स होते हैं उसको ठंडा कर सकें, ठीक है, उसके ऊपर जो इतना बोझा है उसको ठंडा कर सके। लेकिन क्या है कि उसके ऊपर इतना ज़्यादा बोझ था कि जो अब नहीं हट सकता था। मतलब काफ़ी जब बड़े हो जाते हैं, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हमारे ऊपर आ जाती है, तो वही वो बताना चाह रहा है कि अब इतना हार्डली वो बहुत मुश्किल था कि जो समर पूल्स हैं वो भी उसके इस जो सर पे माथे पे जो बुखार है उसको ठंडा कर पाए। तो वो क्या है, अपना बोझा उतारना चाहता था और फ्री होना चाहता था। तो लेकिन उसको ये सब बहुत मुश्किल लग रहा है कि अब ऐसा शायद नहीं हो पाएगा। फिर वो कहता है लास्ट पैराग्राफ में कि मुझे याद है, मुझे याद है कि जो देवदार के जो पेड़ होते थे वो काफ़ी ऊंचे जाते, काफ़ी ऊंचे खड़े होते हैं और डार्क कलर के होते हैं, ठीक है। तो वो देखता है कि वो पतले पतले, और वो सोचता था कि ये बहुत पतले पतले और कितनी ऊंचाई तक जाते हैं, आकाश तक को छू लेते हैं। तो इसी तरह उसकी भी इच्छा करती थी कि वो भी एकदम टॉप तक जाए, काफ़ी फ्रीली हो, लेकिन बोझ तले काफ़ी दबा हुआ था वो, ठीक है। तो वो भी आकाश के बिल्कुल पास तक जाए, उसको टच करे, काफ़ी क्लोज होना चाहता था आकाश के। लेकिन ये क्या है, बचकानी बातें थी, बचकानी अज्ञानता थी जो वो बचपन में किया करता था। लेकिन अब थोड़ी सी खुशी है वहाँ पर, तो थोड़ा सा उसको सब्र है कि चलो ठीक है इस तरीके का। तो लेकिन उसे पता था, वो जानने के लिए ये करता था कि वो जब लड़का था तो वो काफ़ी दूर था स्वर्ग से, यानी कि वो बचपन से ही इन खुशियों से दूर था। क्योंकि जब बचपन हमारा होता है तब हम काफ़ी चीज़ें फ्रीडम के साथ जीते हैं, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं होती है हमारे सर पर। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं तो बहुत सारी जिम्मेदारियां हमारे सर पर आ जाती हैं। तो कवि जो है वो काफ़ी सारे जो स्टार्टिंग से जो टोन लिया है कवि ने पोएम का, तो वो बचपन में कहा गया है कि बचपन में कुछ इतनी ज़्यादा जिम्मेदारियाँ नहीं होती हैं, लेकिन लास्ट तक आते आते जो पोइम का टोन चेंज हुआ है और लास्ट में बताया गया है कि किस तरीके से जो बर्डन है वो इंसान के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आती है, जिम्मेदारियाँ आ जाती हैं, जिसको वो निभाते निभाते काफ़ी दब जाता है, काफ़ी बर्डन हो जाता है, जिससे कि वो अपनी फ्रीली वाली लाइफ को जी नहीं पाता है। तो इसलिए वो लास्ट तक आते आते काफ़ी उदास महसूस कर रहा है, बचपन के दिनों को याद कर रहा है कि कितने अच्छे और फ्री जो फ्री वाली लाइफ थी बचपन की और अब ऐसा नहीं है।